शिक्षा जगत के सभी समाचार आपको सबसे पहले मिले, इसके लिए सब्सक्राइब करें Namaste sir यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को ऑल पर जरूर से प्रेस करके रखें।
लगातार जब शिक्षा मंत्री महोदय कह रहे हैं कि पॉलिसी बन गई, पॉलिसी बन रही है, मुख्यमंत्री महोदय से स्वीकृति के बाद में तबादले करेंगे, मुझे आपका साथ चाहिए, आपका विश्वास चाहिए और मैं आपको बदले में इस दीपोत्सव के अवसर पर आपको वचन देता हूं, आपसे वादा करता हूं कि ग्रेड थर्ड का ट्रांसफर अवश्य करवा कर रहूंगा। महासंघ परिवार को किसी भी प्रकार से जो भी करना पड़ेगा हम करने के लिए तैयार हैं। साथियों, मैंने सत्याग्रह में भी कहा था कि भविष्य में ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर नहीं होंगे तो महासंघ को या मुझे व्यक्तिगत रूप से जिस भी प्रकार का त्याग और बलिदान करना पड़ेगा, मैं पहले भी तैयार था, आज भी तैयार हूं। तो साथियों, में करना क्या चाहिए अब यह स्पष्ट हो चुका है कि ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर वर्तमान में नहीं हो रहे। जो भी वो श्रीमान ललित कुमार जी से हमारी मुलाकात हुई थी, ललित कुमार जी ने हमें आश्वासन दिया था कि थर्ड ग्रेड के ट्रांसफर की दीपावली से पहले मुख्यमंत्री महोदय तक आपकी बात पहुंचाएंगे कि तबादले किए जाएं। अभी भी समय है, जाग जाओ, लेकिन आप नहीं जागे और उसका परिणाम है कि हमें तबादलों की चाहत रखने वाले ग्रेड थर्ड के शिक्षक साथियों को आप अवकाश में आकर दीपावली का यह पर्व मनाना पड़ रहा है। अन्यथा यदि आप जाग चुके होते तो स्थायी रूप से अपने घर के पास में पदस्थापित होने के पास बाद जिस प्रकार से वरिष्ठ अध्यापक तबादलों तबादलों की जो लंबा इंतजार और राह देखने के बाद में उन्होंने ये मंजिल पाई और अब त्यौहार मना रहे हैं, आप भी मनाते। लेकिन नमस्कार साथियों, मैं हरपाल दादरवाल, उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे। सबसे पहले साथियों, इस दीपोत्सव दीपावली के इस पावन पर्व की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और इस समय आप सभी जो तबादला चाह रहे हैं वो भी अपने निवास स्थान होंगे, अपने परिवार के साथ होंगे, और जिनका तबादला वरिष्ठ अध्यापकों का हो गया वो दुगनी खुशी के साथ लंबे लंबे इंतजार के बाद अपने परिवार के साथ ही दीपावली मना रहे हैं। साथियों, मुझे उम्मीद थी, मुझे पूरा विश्वास भी था कि कहीं ना कहीं ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर भी अब की बार दीपावली से पहले हो जाएंगे। चूंकि ये आस और उम्मीद तब बंधी जब वरिष्ठ अध्यापकों के तबादले हो रहे थे। एक अगस्त को महापड़ाव डाला गया ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर के लिए और कुछ समय बाद ही ग्रेड थर्ड के लिए आवेदन ले लिए गए। मेरे साथ में लगभग सभी तबादलों की चाहत रखने वाले ग्रेड थर्ड के शिक्षकों में इस बात की आश और उम्मीद थी, लेकिन देखते ही देखते साथियों समय गुजरता गया और थर्ड ग्रेड के ट्रांसफर के नाम पर केवल और केवल शिक्षा मंत्री महोदय द्वारा आश्वासन पे आश्वासन दिए गए। उन्हीं आश्वासनों से दुखी होकर Rajasthan एकीकृत शिक्षक महासंघ ने अक्टूबर माह में सत्याग्रह करने का फैसला किया। तेरह व चौदह अक्टूबर को राजधानी जयपुर में सत्याग्रह भी किया गया। प्रदेश के सैकड़ों शिक्षक सत्याग्रह में शामिल हुए। कई प्रकार की समस्याओं का सामना करने के बाद में मेरे तबादला चाहने वाले शेर दिल शिक्षक कई प्रकार की जंजीरों को तोड़ते हुए, चाहे वो महापड़ाव हो चाहे सत्याग्रह हो, वहां शामिल हुए। उन सभी का मैं धन्यवाद। साथियों, चूंकि मैं, मैंने पहले भी बता, बता दिया था, आपसे फिर कह रहा हूं, सत्याग्रह के दिन श्रीमान मुख्यमंत्री महोदय के ओएसडी ललित कुमार जी, कुछ साथी बार बार में लोकेश जी लोकेश जी कह रहे हैं, वो श्रीमान ललित कुमार जी से हमारी मुलाकात हुई थी। ललित कुमार जी ने हमें आश्वासन दिया था कि थर्ड ग्रेड के ट्रांसफर की दीपावली से पहले मुख्यमंत्री महोदय तक आपकी बात पहुंचाएंगे कि तबादले किए जाएं मनाते। लेकिन कई प्रकार की जो अफवाहें फैलाई गई, उन अफवाहों के जंजाल में वो फंस गए साथी और वो केवल और केवल इंतजार करते रहे। अन्यथा सितंबर माह में जब मैंने कहा था तब भी जग जाते तो ऐसा ये दिन हमें देखने को नहीं मिलते। साथियों, खैर जो हो गया सो हो गया, वो अब हमारे हाथ से निकल गया। अब क्या है वर्तमान और भविष्य। और वर्तमान क्या है कि वर्तमान में आप और हम, मैं आपके माध्यम से, इस सोशल मीडिया के माध्यम से आपसे संवाद कर रहा हूं और भविष्य को लेकर हम चर्चा कर रहे हैं। बहुत कम समय में ट्रांसफर हो, होने की जो उम्मीद थी वो ट्रांसफर न होकर रीट का परिणाम हमारे सामने आया। अब आप बोलेंगे कि रीट के परिणाम से ट्रांसफर का क्या लेना देना। जैसे ही रीट का परिणाम आया, मैं कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे पढ़ रहा था, कुछ शिक्षक साथी अभी से पूर्वाग्रहों से ग्रसित हो गए। और पूर्वाग्रह किस प्रकार के, कि किसी ने कहा था कि रीट का परिणाम आने के बाद में नियुक्ति प्रक्रिया से पहले ट्रांसफर कर देंगे। अरे मेरे साथियों, आपको सोचने की बात है कि जहां एक और रीट की कुछ समय पहले तक आपत्ति ली जा रही थी, शायद एक या दो दिन पहले, मंत्री महोदय कुछ समय पहले मीडिया के माध्यम से लगभग डेढ़ महीना रीट के परिणाम की बात कर रहे थे। रीट के परिणाम को लेकर जिस प्रकार की तत्परता सरकार के द्वारा दिखाई जा रही है, उस तत्परता से यह लगता है कि नए रीट के चयनित अभ्यर्थियों को शिक्षक के रूप में सेवा देने का अवसर बहुत जल्द मिलने वाला है। और मैं महासंघ परिवार की ओर से रीट में अच्छे नंबर आ रहे सभी भावी शिक्षकों को बधाई देता हूं, शुभकामना देता हूं। लेकिन साथियों, यदि ऐसा होता है तो ट्रांसफर की राह मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाएगी। क्योंकि लगातार मंत्री महोदय कह रहे हैं कि सीटें खाली नहीं है, सीटें खाली नहीं है, और जब यदि रीट के चयनित शिक्षकों को नियुक्ति दे दी जाएगी तो जो सीटें खाली हैं वो सीटें भी भर दी जाएंगी। तब हमारे पास केवल और केवल अफसोस करने के अलावा कुछ नहीं बचेगा। जो साथी सोच रहे हैं कि रीट का परिणाम जारी हो गया, रीट के शिक्षकों को नियुक्ति देने से पहले हमारे ट्रांसफर कर देंगे, वो मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। जो मुंगेरी लाल के हसीन सपने नींद खुलने के साथ ही टूट जाते हैं। साथियों, किसी सेवा नियमों, किसी विधान में लिखा है कि नई भर्ती से पहले ट्रांसफर होंगे, और जब से मैं तो शिक्षक के रूप में या शिक्षक बनने की इस बेरोजगारी की इस लाइन में था, तब से मैंने तो ऐसा कुछ देखा नहीं कि ट्रांसफर नई भर्ती से पहले होते हैं, अवश्य होते हैं। तो साथियों, यह समय एकजुट होने का है, ग्रेड थर्ड के शिक्षकों को एकजुट होने का है, पैरों में लगी जंजीरें तोड़ने का है। अब समय वो नहीं है कि हम एक ज्ञापन दें, अब ज्ञापन देने का समय बीत बीत गया साथियों। चूंकि मेरे साथ में कुछ साथी और गए थे, चाहे वो धौलपुर से आई मेरी वो बहन हो, दो साथी और थे, और माननीय ओएसडी महोदय तक हमारी बात पहुंच चुकी थी। साथियों, कई प्रकार के माध्यम होते हैं सरकार तक बात पहुंचाने के, चाहे वो सोशल मीडिया, मीडिया, धरना प्रदर्शन के समय वहां पर कार्यरत विभिन्न प्रकार की एजेंसीज, वो एजेंसीज लगातार सरकार तक हमारी बात पहुंचाती रहती हैं। जिस दिन सत्याग्रह का हमने ऐलान किया था उसी दिन से लगातार विभिन्न प्रकार के सुरक्षा जो एजेंसीज लगे हुए हैं, चाहे सीबी, सीबीआई हो, आईबी हो, पुलिस हो, इंटेलिजेंस, इस प्रकार के मेरे पास में और संगठन के पदाधिकारियों के पास में फोन आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो कुछ साथी कह रहे थे कि आश्वासन दे दिया तो ट्रांसफर हो जाएंगे। साथियों, ये सरकार है और माननीय शिक्षा मंत्री महोदय का रवैया आप सभी को मालूम है। हमने इंतजार किया, लेकिन तबादलों के रूप में हमें कोई शुभ संकेत या कोई सकारात्मक परिणाम इस दीपावली से पहले नहीं मिला। इसका मुझे स्वयं को भी खेद है, मन भी दुखी है, लेकिन जो सच है वो सच आपके सामने है। साथियों, चाहे वरिष्ठ अध्यापकों के तबादलों की बात हो, चाहे ग्रेड थर्ड के शिक्षकों के तबादलों की बात हो, बहुत से लोगों ने आपको तबादलों के रूप लिए कई बार तारीख, तारीखों का तक ऐलान किया। मैंने आपसे हमेशा सच कहा, मैंने शुरू में भी कहा था, चाहे वो 5 अगस्त का दिन हो, चाहे 5 सितंबर का दिन हो। 5 सितंबर जिस दिन मैं बीकानेर जाके आया था उस दिन मैंने कहा था कि ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर नहीं हो रहे, अभी भी समय। तो साथियों, अब करना क्या है?
Rajasthan एकीकृत शिक्षक महासंघ ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर के लिए अपने किए हुए वादे पर अटल है, अड़िग है, दृढ़ संकल्पित है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, चाहे जो कुछ त्याग और मुझे करना पड़े, मैं ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर के लिए उस संघर्ष की अंतिम पराकाष्ठा सीमा तक जाऊंगा। कुछ साथी कहते हैं हरपाल दादरवाल ने क्या कर लिया ट्रांसफर के लिए। मैं उनसे कहना चाहता हूं, जब आज इस दीपावली के पावन पर्व पर आप बोनस और डीए की चर्चा कर रहे हैं, तभी हरपाल दादरवाल जीवन निर्वाह भत्ता न मिलने के बावजूद भी आपकी तबादलों की बात कर रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर के नाम पर हरपाल दादरवाल अपने व्यक्तिगत स्वार्थों की आपूर्ति करना चाह रहा है। अरे साथियों, हरपाल दादरवाल को अपने व्यक्तिगत स्वार्थों की आपूर्ति करनी होती तो पहले भी हरपाल दादरवाल सक्षम था, आज भी सक्षम है। मेरे व्यक्तिगत कार्य पहले भी नहीं रुके थे, ना अब रुकेंगे और ना भविष्य में। हां, मैं स्वार्थी हूं, क्योंकि मेरे पास में उस साथी का फोन आता है, मेरे पिता तुल्य लगभग उस उम्रदराज व्यक्ति का फोन आता है और वो कहता है कि जब मैं नौकरी लगा था जब मेरी शादी नहीं हुई थी और आज मुझे मेरे बाल बच्चों की शादी करनी है। आप ही हो एक आस और उम्मीद हो, हाँ मेरा वो स्वार्थ है, मुझे उसकी आवाज कानों में गूंजती है। साथियों, मेरे पास उस बहन का फोन आता है जो कहती है मेरे घर में मेरी सास बीमार है। मेरे पास उस भाई का फोन आता है जो देश की सेवा करने के लिए देश की सीमाओं पर डटा हुआ है और वो कहता है भाई साहब मैं आपकी वीडियो देखता हूं, आपसे फेसबुक से जुड़ा हुआ हूं, मेरे घर पे मेरे माता पिताजी का ख्याल रखने के लिए कोई नहीं है, आप ही आस और उम्मीद हो। और मेरे पास उस मां बाप का फोन आता है जो सभी ग्रेडों के ट्रांसफर होने के बाद में आसपास के जो शिक्षक आ रहे हैं उनको आते देख आस और उम्मीद के साथ में कहते हैं हरपाल जी आप तो बता दो ट्रांसफर कब हो रहे हैं। तो मेरा स्वार्थ है, मैंने जो उनसे वादा किया उसको निभाने का स्वार्थ है, उन्होंने जो मेरे पे विश्वास जताया उसका मुझे स्वार्थ है। मुझे रोकने की लगातार कोशिशें की जा रही हैं। इतनी कोशिश यदि तबादले के लिए की जाती तो शायद तबादला हो गया होता। साथियों, ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर मुझे करवाना है, मेरा करवाना है। साथियों, मेरे तो कोई परिवार में भी ग्रेड थर्ड में नहीं है, लेकिन आपसे किया वादा निभाने के लिए लगातार मैं प्रयत्नशील हूं। महासंघ के प्रत्येक पदाधिकारी प्रयत्नशील हैं। महापड़ाव हो चाहे सत्याग्रह हो, हमने जो कहा वो किया। क्या क्या अड़चने आई, किन लोगों ने क्या क्या भ्रमित किया, कई लोगों ने परमिशन के लिए भ्रमित किया, कई लोगों ने यहां तक कहा मुझे बड़ा दुख हुआ कि उसके पास में खोने के लिए क्या है, वो आपकी नौकरी खा जाएगा।
साथियों, मेरे पास में खोने के लिए बहुत आस और उम्मीद है, इससे पीछे हट जाऊं तो हजारों, चाहे वो आप शिक्षक हो चाहे आपके परिजन हो, उन्होंने जो मेरे से आस और उम्मीद और विश्वास मेरे पर जता रखा है वो मैं उसको खो दूंगा। साथियों, विश्वास से महत्वपूर्ण इस संसार में मुझे लगता है कुछ भी नहीं है। बड़े शर्म की बात है कि लगातार ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर के ये मार्मिक और संवेदनशील मांग को अधिकांश शिक्षक संगठनों द्वारा नहीं उठाया जा रहा। कुछ शिक्षक संगठन अब मजबूरी बस जरूर लेटर हेड पर लिखने लगे हैं, क्योंकि आपको भी पता है जो अपने आप को बहु, जिसको बोलते हैं ना, जो शिक्षक संगठन अपने आप को बड़ा मजबूत या फिर उनको मैं कहूं कि ब्लॉक स्तर तक संरचनात्मक ढांचे के रूप में बने हुए हैं, उनके अधिकांश पदाधिकारी ट्रांसफर की चाहत नहीं रखते। वो अपने अपने निज निवास के आसपास पदस्थापित हैं। उन्हें डर है कि वो पिछली गवर्नमेंट में, पिछली सरकार में ट्रांसफर करवा के आए थे, ट्रांसफर होने पर उन्हें किक लगने की संभावना है या ट्रांसफर के आधार पर। तो साथियों, मैं आपसे पहले भी कहता था, आज पुनः कह रहा हूं कि हमें किसी भी शिक्षक संगठन से ज्यादा आस और उम्मीद नहीं लगानी चाहिए। आप सभी ने देख लिया होगा कि ट्रांसफर के नाम पर केवल और केवल राजनीति की जाती है। थर्ड ग्रेड के साथियों को केवल रसीद काटने के समय याद किया जाता है या कोई शिक्षक सम्मेलन होता है तब याद किया जाता है। मैंने बार बार में चाहे महापड़ाव हो चाहे सत्याग्रह हो, सभी शिक्षक संगठनों से आग्रह किया, नाम लेकर आग्रह किया, लेकिन तबादलों के नाम पर एकजुट होने की बजाय हरपाल दादरवाल के खिलाफ आरोप और प्रत्यारोप की राजनीति करना शुरू कर दिया। खैर, उनको धन्यवाद कि उन्हें लगता है कि उनके बिना साथ दिए भी मेरे ग्रेड थर्ड के शिक्षक साथियों का जमीर जगेगा और ये अवश्य अपना ट्रांसफर करवा लेंगे। साथियों, वो दिन मेरे लिए सबसे स्वर्णिम एक पल होगा जिस दिन आपके ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर की लिस्टें जारी होंगी। मुझे जितनी खुशी वरिष्ठ अध्यापकों के लिए नहीं हुई उतनी खुशी ग्रेड थर्ड के लिए होगी, क्योंकि मेरे वरिष्ठ अध्यापकों से तीसरी बार आवेदन लेने के बाद में पूर्ण रूप से हम आश्वस्त थे कि अब ट्रांसफर हो जाएंगे, लेकिन आपके ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर तो डायरेक्ट जोन की बात करें तो दस को हो गए और वास्तव में पीड़ित हैं। ट्रांसफर की सबसे ज्यादा जरूरत है।
साथियों, मुझे कहने में बिल्कुल भी संकोच नहीं है कि वर्तमान में ट्रांसफर के नाम पर यदि ये जो चिंगारी जल रही है, हरपाल दादरवाल और Rajasthan एकीकृत शिक्षक महासंघ के मेरे वो लड़ाके, मेरे वो शेरदिल शिक्षक और वो महापड़ाव और सत्याग्रही शिक्षक नहीं होते तो ये चिंगारी ज्वाला बुनने से पहले बुझ जाती। अब करना क्या है ये आपको तय करना है। हरपाल दादरवाल तो कहेगा उस दिन दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि उसको वो कार्य करने से रोक सके, और महासंघ परिवार में वो लड़ाके, वो शिक्षक लड़ाके शामिल हो रहे हैं, धीरे धीरे उनकी संख्या बढ़ रही है। वो दिन दूर नहीं कि Rajasthan एकीकृत शिक्षक महासंघ के एक आह्वान पर यह राज्य सरकार का तख्त जरूर हिलेगा। मैं आपको यह विश्वास दिलाता हूं कि क्योंकि आज महासंघ परिवार मैं मानता हूं कि भी शेष अवस्था में है, लेकिन जो जुड़ रहे हैं शिक्षक कौम के लिए मर मिटने वाले मेरे शेर दिल शिक्षक जुड़ रहे हैं। वो महापड़ाव में आए थे, वो सत्याग्रह में आए थे, और भविष्य में जो भी आप राजधानी जयपुर में करेंगे उसमें तबादलों की चाहत रखने के साथ में शिक्षक कौम के लिए वास्तविक अर्थों में लड़ाई लड़ने के लिए शेर दिल शिक्षक जिसका जमीर जिंदा है वो अवश्य पधारेगा। साथियों, ये अंतिम बार है, हमें आपकी बार आर पार की लड़ाई लड़नी है, क्योंकि अब नहीं तो कभी नहीं। रोज रोज भविष्य में हम ट्रांसफर करवाने के लिए नहीं लड़ेंगे। भविष्य में मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, एक बार कैसे भी ग्रेड थर्ड के ट्रांसफर हम मिलकर कर लें या करवा लें, भविष्य में तबादलों रूपी पॉलिसी की लड़ाई में लड़ूंगा और Rajasthan के शिक्षा विभाग में स्थायी तबादला की जो नीति है उसको लागू करवा के रहूंगा, और वो नीति किसी भी प्रकार के राजनीतिक रूप से प्रेरित नहीं होगी। मुझे बड़ा दुख होता है जब मुझे कई वरिष्ठ अध्यापकों के फोन आते हैं, वो तबादलों की वास्तव में ही चाहत रखते थे, उनकी जरूरत थी, उन्हें तबादलों का सबसे ज्यादा इंतजार था, लेकिन उनका तबादला नहीं हुआ क्योंकि उनकी राजनीतिक अप्रोच नहीं थी। कुछ साथी सालों से अपने घर परिवार से दूर हैं, समाज से कट चुके हैं, उन्हें तबादलों की वास्तव में ही जरूरत थी, लेकिन उनका तबादला नहीं हो पाया। और ऐसा ही मुझे पूरी उम्मीद है ग्रेड थर्ड में भी होगा। लेकिन क्या करें साथियों, यह साफ है कि जिस प्रकार से ग्रेड थर्ड को छोड़कर सभी ग्रेडों में ट्रांसफर बिना किसी पॉलिसी और नीति के हो रहे हैं, तो एक बार तो ग्रेड थर्ड के भी हो जानी चाहिए। उसके बाद में हम साथी, क्योंकि दो साल बाद में फिर ट्रांसफरों की मांग उठेगी, जिन साथियों का अब नहीं हुआ वो पुनः ट्रांसफर की बात करेंगे, तो इसका स्थायी समाधान भी हम मिलकर खोजेंगे।
तो साथियों, यह लड़ाई अंतिम लड़ाई है, इसको हम लड़ेंगे और मुझे विश्वास है महापड़ाव और सत्याग्रह के सफल होने के बाद अब की बार राजधानी जयपुर में हम तबादला सूचियां अवश्य लेके जाएंगे।